नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रोजगार को लेकर रिसर्च टीम गठन करने का निर्देश। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड में किस प्रकार और कहां पर कैसा उद्योग लगे, इसकी संभावना तलाशने के लिए रिसर्च एवं डिजाइन टीम गठित करने का निर्देश दिया है। सीएम ने कहा कि झारखंड में उद्योगों के विकास की पर्याप्त संभावनाएं हैं। उद्योगों के लिए वातावरण व औद्योगिक निवेश को बढ़ावा देने के लिए निवेशकों को सुविधाएं और रियायतें देने की दिशा में सरकार लगातार प्रयास कर रही है। सीएम ने यह बात शुक्रवार को उद्योग विभाग की उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में कही। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण चार जोन में बटेगा झारखंड। भारत सरकार ने झारखंड में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आठ तरह की संरचनाओं के आवास निर्माण की स्वीकृति दी है। बता दें, झारखंड के सारे जिलों को चार जोन में बांटकर आठ प्रकार की संरचना वाले आवास बनाए जाएंगे। ये आवास जोखिम रोधी और आरामदायक होंगे, परंपरागत निर्माण सामग्री के उपयोग से बने होंगे, साथ ही पर्यावरण के अनुकूल भी होंगे। बता दें, जोन वन में साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, देवघर और दुमका जोन वन में रखा गया है। वहीं जोन टू में धनबाद, बोकारो, जामताड़ा, खूंटी, रामगढ़, रांची व सरायकेला शामिल हैं। वहीं जोन तीन में सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम और पूर्वी सिंहभूम हैं। वहीं जोन चार में गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, लोहरदगा और गुमला हैं। झारखंड के नए राज्यपाल रमेश बैस 14 जुलाई को लेंगे शपथ। झारखंड के नए राज्यपाल रमेश बैस 13 जुलाई को रांची आएंगे। वहीं एयरपोर्ट पर उनका विमान शाम चार बजकर बीस मिनट पर उतरेगा। बता दें, 14 जुलाई को राजभवन में वे शपथ लेंगे। इससे पूर्व सोमवार की सुबह राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू राजभवन से उड़ीसा के लिए रवाना होंगी। बता दें, शनिवार को सीएम Hemant Soren ने राजभवन जाकर राज्यपाल से मुलाकात की। दोनों राज्यपालों के कार्यक्रम के मद्देनजर शुक्रवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने प्रोजेक्ट भवन में अधिकारियों के साथ बैठक भी की। इसमें गृह विभाग के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का, डीजीपी नीरज सिन्हा के अलावा रांची रेंज के डीआईजी पंकज शामिल थे। उनतीस दिनों का होगा सावन का महीना। सावन का पावन महीना इस बार 25 जुलाई दिन रविवार से शुरू होगा। इस बार सावन माह उनतीस दिनों का है। बता दें, देवाधिदेव बाबा भोलेनाथ की उपासना के इस पवित्र महीने में एक दिन में दो तिथियां समायोजित हो गई है। 22 अगस्त रविवार को सावन समाप्त होगा। खास बात यह है कि रविवार से आरंभ होने वाला सावन का महीना रविवार को ही समाप्त होगा। सावन में सबसे ज़्यादा आध्यात्मिक महत्व रखने वाला दिन सोमवार है। इस बार चार सोमवार ही होंगे। कोरोना काल को देखते हुए भगवान शिव कम समय में ही भक्तों की फरियाद सुनेंगे। छात्रवृत्ति आवेदन फिर से शुरू करने की मांग। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के एक प्रतिनिधिमंडल ने अभाविप झारखंड के प्रदेश मंत्री राजीव रंजन देव एवं महानगर मंत्री पल्लवी गाड़ी के नेतृत्व में शनिवार को कल्याण विभाग पहुंचा। यहां प्रतिनिधिमंडल जिला कल्याण विभाग के पदाधिकारियों से मिला और कोरोना के कारण विभिन्न संकायों के ऑनलाइन छात्रवृत्ति फॉर्म भरने से वंचित विद्यार्थियों को फिर मौका देने की मांग को लेकर एक ज्ञापन भी सौंपा।
रिम्स में दिल के मरीजों को हो सकेगी इको जांच। रांची के रिम्स में शनिवार से फोर डी इकोकार्डियोग्राफी मशीन से जांच की शुरुआत हो गई है। बता दें, इस मशीन के लगने के बाद अब हृदय की बीमारी से जूझ रहे मरीजों को इको जांच में राहत मिलेगी। रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने बताया कि कार्डियोलॉजी में लगे echocardiography machine state of art machine है। अभी तक इस मशीन को बहुत लंबे इंतजार के बाद मंगाया गया और इसका फायदा मरीजों को अब मिलेगा। झारखंड में गैर अनुसूचित जिलों में हो सकेगी शिक्षकों की नियुक्ति। झारखंड के ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में होने वाली शिक्षक नियुक्ति के अभ्यर्थियों को सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस नवीन सिन्हा और जस्टिस आर सुभाष रेड्डी की खंडपीठ ने इस मामले में सुनवाई के दौरान कहा कि राज्य के ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों की नियुक्ति पर कोई रोक नहीं है और न ही सुप्रीम कोर्ट में इससे संबंधित कोई मामला सुनवाई के लिए लंबित है। अदालत ने कहा कि प्रार्थी हाई कोर्ट में संशोधित आदेश के लिए याचिका दाखिल करे। दरअसल हाई कोर्ट की एकल पीठ ने इस मामले में यह कहते हुए सुनवाई बाद में निर्धारित की है कि इससे संबंधित मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने शनिवार को विभिन्न जिलों के सिविल सर्जनों को जमकर फटकार लगाई है। उन्होंने कहा कि सिविल सर्जन से अपेक्षा की जाती है कि वे तत्पर होकर चिकित्सा सुविधाएं लोगों को उपलब्ध कराएं। उन्होंने कहा कि सिविल सर्जनों का रवैया निराशाजनक है और कार्य में उत्साह नहीं है। उन्होंने सिविल सर्जनों से कहा कि आप मजा मारने के लिए सिविल सर्जन नहीं हैं, मजा मारने के लिए सरकारी नौकरी नहीं कर रहे हैं। हमें एक्टिव, कमिटेड, हार्ड वर्किंग अधिकारी चाहिए जो अपने क्षेत्र की समस्याओं का समाधान करने की दिशा में ठोस कार्रवाई कर सके। साथ ही उन्होंने कहा कि जितने को काम में मन नहीं लग रहा है वह लिख कर भेज दे कि हमें काम से हटा दिया जाए। मिड डे मील का ऑडिट नहीं करा रहे स्कूल। राज्य के सरकारी प्रारंभिक स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना का ऑडिट हो रहा है, लेकिन कई स्कूल हैं जो इसका ऑडिट नहीं करा रहे हैं। फिनेंशियल वर्ष 2015-16 से 2017-18 तक सभी प्राथमिक व मध्य विद्यालय की ऑडिट की जा रही है। इसमें 18 जिलों के कई स्कूलों का ऑडिट अब तक नहीं हुआ है। बता दें, 15-16 में 1411 स्कूलों ने, वहीं 2016-17 में 1611 और 2017-18 में सात सौ संतानवे स्कूलों ने ऑडिट नहीं कराया है। झारखंड में छप्पन नए केस मिले हैं, जो रांची से छः, पूर्वी सिंहभूम अठारह, हजारीबाग एक, बोकारो तीन, धनबाद एक, पश्चिमी सिंहभूम दो, पलामू तीन, देवघर एक, गुमला चार, लातेहार सात, गढ़वा एक, जामताड़ा पाँच, साहिबगंज चार मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ उन्नीस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ उनतीस है। भारत में इकतालीस हज़ार चार सौ तिरसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ उनचास है।